दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ सार के बारे में 5 Amazing Facts नमर वन आम तोर पर सार की तैरनी की रफतार 4-8 किलोमेटर पती गंटा होती है जबकि सार की एक ऐसी प्रजाती भी होती है जिसकी रफतार 60 किलोमेटर पती गंटा भी होती है नमर टू सार की सुंगने की सकती बहुत ही गजबकि होती है यह देड किलोमेटर दूर इस्ते थे खून की बून को भी सुंग सकती है इसलिए कई जख्मी जीव असानी से सार का सिकार बन जाते है इसकी यही खूबी इसे सिकार की तलाश में मदद करती है सार्क के सुने की सकती काफी जादा होती है या लगबक 30,000 फिर दूर तक कि किसी भी तरह की अबाज को सुन सकती है क्या आपको पता है सार्क के कान उसके बाहर नहीं उसके अंदर होते हैं सिकार के दौरान सार्क के दां सिकार के अंदर ही तूट जाते हैं रिसर्टर्स का कहना है सार्क अपने 4000 से भी ज़्यादाद इसी तरह गावा देती है इसके दाश साथ दिन के अंदर अंदर उग जाते हैं और सार्क के जीवन काल में 3000 से भी ज़्यादाद उगते हैं सार्क पर रिसर्च कर रहा है क्योंकि सार्क के कैंसी जमुदरी जीव है जिसे कैंसर नहीं होता इसलिए इसे कैंसर फाइटर भी गहा जाता है